नमस्कार दोस्तों, Pre Study में आप लोगों का स्वागत है। आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो में UPSSSC je 2018 को लेकर। दोस्तों, अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। इस बात को लेकर छात्रों में बहुत संशय बना हुआ है कि क्या एग्ज़ाम 3 अप्रैल को होगा या नहीं होगा, एग्ज़ाम 3 अप्रैल को होगा या नहीं होगा। exam date के बारे में जो कैलेंडर रिलीज करने की बात हुई थी उसमें भी कहा गया था कि पहले जेई का ही कराया जाएगा 2018 का, और आयोग की मीटिंग कब होगी इस मामले में मैं इस वीडियो के मामले बारे में जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले बात कर लेता हूं आयोग की मीटिंग कब होगी। तो दोस्तों, जो आयोग की मीटिंग होगी वो संभावित की गई थी कि बोले गए थे 21-22 तारीख में आयोग की मीटिंग होगी। तो यहाँ से स्पष्ट निकल के आ रहा है, तो मीटिंग संभावना जो है वो 50-50% है। 50-50% इसलिए है क्योंकि 25 तारीख को शपथ ग्रहण है मुख्यमंत्री योगी जी का। तो शपथ ग्रहण के बाद ये भी हो सकता है पहले भी मीटिंग हो जाए, बाद में मीटिंग हो जाए। तो इस हिसाब से जो निर्णय लेंगे, जब ये मीटिंग होगा उसी हिसाब से आगे की कार्रवाई होगी और कैलेंडर जारी होगा, कब होगा ये पता चलेगा मीटिंग के बाद। अब बात कर लेते हैं एग्ज़ाम के बारे में कि 3 अप्रैल को होगा एग्ज़ाम कि नहीं होगा। तो मैं जो UPSSSC je 2018 के एस्पायरेंट्स हैं, मैं उनसे यही कहूँगा कि आप अपना exam date 3 अप्रैल को मानकर चलें। इसलिए मानकर चलें क्योंकि मान लीजिए अभी 21-22 में मीटिंग हो जाए और नोटिस जारी हो जाए कि अप्रैल 3 अप्रैल को ही upsssc je 2018 का एग्ज़ाम कराया जाएगा, हमारे द्वारा पूरी पूरी तैयारियां कर ली गई हैं, तो आप क्या करेंगे? अभी लेकर बैठे हैं कि नहीं होगा। अगर जो भी छात्र ये सोच रहे हैं कि नहीं होगा, वो ये मान के चलें कि 3 अप्रैल को पेपर होगा। इससे आपकी तैयारी अच्छी रहेगी, कंटिन्यूटी बनी रहेगी और आप अच्छे से रिवीजन कर सकोगे कि 3 अप्रैल को एग्ज़ाम है, अच्छे से डेडिकेट होके पढ़ोगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.